किसान भाइयों, आजकल फसलों में पत्ता मुड़ने वाली बीमारी यानी leaf curl virus बहुत हो रहा है। चाहे टमाटर की फसल हो, चाहे मिर्च की फसल हो, चाहे तरबूज की फसल हो या फिर पपीता हो, लगभग सभी प्रकार के फसलों में इस वायरस का अटैक बहुत ज़्यादा हो रहा है, जिस वजह से हमारे फसलों को इतना ज़्यादा नुकसान होता है जिसको जानने के बाद आप हैरान हो जाओगे। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ ये आपको कुछ देर में पता चल जाएगा, लेकिन उससे पहले कहना चाहूँगा कि अगर आप सब्जियों की खेती करते हैं तब आपको ये वीडियो पूरी देखनी चाहिए। तो किसान भाइयों, ये जो leaf curl virus यानी पत्ता मरोड़ रोग है, ये जनरली प्लांटेशन के 15 से 20 दिन बाद कभी भी हो सकता है, चाहे वो फ्लावरिंग से पहले आए, चाहे फ्लावरिंग के टाइम आए या फिर फ्रूट सेटिंग के टाइम आए। मतलब प्लांटेशन के 15 से 20 दिन बाद ही आएगा, उससे पहले नहीं आएगा। और जब भी आएगा पत्ते जो है वो मुड़ने लगेगी, सिकुड़ने लगेगी और पौधे की ग्रोथ अचानक से रुक जाती है इसके वजह से, और फ्लावर आना भी बंद हो जाता है। जो फ्लावर आते भी हैं वो टिकते नहीं, झड़ जाते हैं, बेसिकली फ्रूट नहीं बन पाते हैं। इसीलिए जो उपज सामान्य तौर पे हमें मिलनी चाहिए उसमें तेज़ी से गिरावट आती है, जिससे हमें बहुत ज़्यादा आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ता है और हमारी फसल लगभग बर्बाद हो जाती है अगर इसको समय पे कंट्रोल नहीं किया गया तो, क्योंकि ये एक पौधे से बहुत ही तेज़ी से पूरे प्लॉट में जो दूसरे स्वस्थ पौधे हैं उन पे अटैक कर देती है और पूरे प्लॉट में फैल जाता है, जिससे हमारी फसल बर्बाद होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। इसके अलावा इस वायरस के वजह से पौधों की फोटोसिंथेसिस में दिक्कत आती है, जिससे पौधे की ओवरऑल हेल्थ पे बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। और सबसे बुरी बात यह है कि एक बार अगर इस लीफ कर्ल यानी पत्ता मुड़ने वाली बीमारी का अटैक आपके फसलों में हो गया तो ये आसानी से कंट्रोल नहीं होती है, जिस वजह से किसान बहुत घबरा जाते हैं। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप इस लीफ कर्ल यानी पत्ता मुड़ने वाली बीमारी से चुटकी में निपट लोगे। और इस वीडियो में आपको वो बातें भी बताऊंगा जिसको अगर आप अच्छे से समझ लोगे तो आपके फसलों में कभी भी इस लीफ कर्ल यानी पत्ता मुड़ने वाली बीमारी का अटैक ही नहीं होगा। लेकिन उससे पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ये वायरस हमारे फसलों में क्यों होता है, तभी आप इसको अच्छे से कंट्रोल कर पाओगे। तो किसान भाइयों, ये बीमारी यानी वायरस होने का मेन जो सबसे बड़ा कारण है वो है thrips. इस thrips के अटैक की वजह से हमारे पत्ते जो है वो ऊपर की तरफ मुड़ने लगती है। मतलब जब भी पत्ते ऊपर की तरफ मुड़ने लगे तो आपको समझ लेना है कि thrips के वजह से ये मुड़ रहे हैं। पहले नई पत्तियां मुड़ने लगती है, उसके बाद पुराने पत्ते भी मुड़ने लगते हैं इस thrips के वजह से, और हमें पत्ता मुड़ने वाली बीमारी का सामना करना पड़ता है। इसके बाद दूसरा जो सबसे बड़ा कारण है वो है mites यानी मकड़ी। मतलब जब भी पत्ते आपके नीचे की तरफ मुड़ने लगे तो आपको समझ लेना है कि mites यानी मकड़ी का अटैक हुआ है आपके फसलों में। और ज़्यादा कंफर्म होने के लिए अगर आप मुड़े हुए पत्तों के नीचे देखेंगे तो आपको थोड़ा-थोड़ा लाल रंग या सफ़ेद रंग का स्पॉट देखने को मिलेगा। कई बार आप मकड़ियों की जालियां भी देख सकते हो पत्तों के नीचे जब इसका अटैक बहुत ज़्यादा हो जाएगा आपके फसलों में। इसके अलावा आप मुड़े हुए पत्तों के नीचे थोड़ा मिट्टी डाल के पत्तों को झटक के देखेंगे, अगर मिट्टी पत्ते से चिपक जाती है तो 100% कंफर्म हो जाइए कि mites का ही अटैक हुआ है आपके फसलों में, जिस वजह से पत्ते नीचे की तरफ मुड़ने लगी है। इसके बाद तीसरा जो कारण है वो है स्ट्रेस। मतलब पौधे जब स्ट्रेस में चला जाता है उस समय भी आप देख सकते हैं कि पत्ते जो है वो मुड़ने लगी है।
ये स्ट्रेस कई प्रकार से हो सकते हैं हमारे पौधों में, बहुत ज़्यादा केमिकल का इस्तेमाल करने की वजह से हो सकता है, या फिर प्रॉपर वाटर मैनेजमेंट ना होने के कारण हो सकता है, या फिर बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर के वजह से भी पत्ते जो है मुड़ने लगती है कई बार। तो उम्मीद है कि आप ये समझ गए होंगे कि हमारे पत्ते क्यों मुड़ती है। अब बात करेंगे सबसे ज़रूरी कि इसको कंट्रोल कैसे करना है। तो देखो, अगर आपके पत्ते thrips के वजह से मुड़ने लगी है तो आपको thrips को कंट्रोल करने वाली दवाइयों का इस्तेमाल करना होगा, और अगर मकड़ियों की वजह से मुड़ने लगी है तो आपको mites को कंट्रोल करने वाली दवाइयों का इस्तेमाल करना होगा, जो बेस्ट हो। और कौन सा बेस्ट है और कैसे उसका इस्तेमाल करना है वो आपको इसी वीडियो में पता चल जाएगा। लेकिन उससे पहले कहना चाहूँगा कि आपके फसलों में ये लीफ कर्ल यानी पत्ता मुड़ने वाली बीमारी कभी भी नहीं होगा अगर आप शुरुआत से ही अपने फसलों का ध्यान रखेंगे तो। जैसे प्रॉपर वाटर मैनेजमेंट करना, टेम्परेचर पे ध्यान रखना, और जब पौधे बहुत छोटा हो उस समय ज़्यादा केमिकल का इस्तेमाल करने से बचना होगा, वरना पौधा स्ट्रेस में जा सकता है जिससे पत्ते मुड़ने वाली बीमारी हो सकती है। और ज़्यादा टॉनिक और नाइट्रोजन की इस्तेमाल भी ना करें, क्योंकि इससे आपके पौधे की अच्छी ग्रोथ तो हो जाएगी, लेकिन आपके पौधे और पत्तियाँ दोनों बहुत ही कोमल हो जाएगा। इससे क्या होगा कि कीटों का अटैक होने का संभावना और फंगस वायरस का अटैक होने का संभावना भी बढ़ जाता है। इसीलिए जब ज़रूरत हो तभी टॉनिक और नाइट्रोजन का इस्तेमाल करें। बहुत सारा किसान अच्छी ग्रोथ और जल्दी जल्दी फल फूल पाने के चक्कर में बहुत ज़्यादा टॉनिक और नाइट्रोजन का इस्तेमाल करते हैं। ये गलती आपको नहीं करना है। तो इन चीज़ों का ध्यान आपको रखना चाहिए। इसके बाद आपको आपके प्लॉट में Blue Sticky Trap और Yellow Sticky Trap जो आते हैं उसे भी लगाना चाहिए। इससे आपको बहुत सारे रसचूसक कीटों की लाइफ साइकिल ब्रेक करने में मदद मिलेगा और आप सीधे उन ट्रैप पे देख के ये भी पता कर सकते हैं कि आपके फसलों में कौन से कीटों का अटैक हुआ है। इसके बाद आपको प्रिवेंटिव में ही, मतलब कीटों का अटैक होने से पहले ही 10 से पंद्रह हज़ार पीपीएम वाला Neem Oil का स्प्रे करना चाहिए, ताकि कीटों के अटैक से पौधे बचा रहे। और ये Neem Oil पूरी तरह से ऑर्गेनिक होने के कारण आपके पौधों को ज़्यादा नुकसान भी नहीं होगा। और ये Neem Oil आपको कितने दिनों बाद बाद स्प्रे करना है, तो 8 से 10 दिन बाद बाद आपको ये Neem Oil का स्प्रे अपने फसलों में करते रहना चाहिए। और अगर आप प्रिवेंटिव में Neem Oil की जगह किसी कीटनाशक का स्प्रे करते हैं तो आप डोज थोड़ा कम रखिएगा। तो ये सब हो गया प्रिवेंटिव में आपको क्या-क्या करना चाहिए और क्या-क्या नहीं करना चाहिए। अब बात करते हैं अगर आपके पौधों में ऑलरेडी thrips के वजह से या mites के वजह से पत्ते मुड़ने लगे हैं तो आपको क्या करना होगा। तो देखो, ऐसे समय अगर आप इनको ऑर्गेनिक तरीके से कंट्रोल करने की कोशिश करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, क्योंकि ऑर्गेनिक तरीके से ये कंट्रोल तो हो जाएंगे लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। और जैसे कि ये कीट और वायरस बहुत तेज़ी से फैलता है, इसीलिए हम लोग इन ऑर्गेनिक दवाइयों का इस्तेमाल करके इन्हें जितना जल्दी हो सके कंट्रोल करना होगा। जैसे अगर thrips के वजह से पत्ते मुड़ने लगे तो आप डॉ एग्री साइंस का ट्रेसर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कीटनाशक बहुत ही तेज़ी से thrips को कंट्रोल कर लेता है। इसमें आपको स्पाइनोसाइड 45% एस सी फॉर्म में देखने को मिल जाएगा। इसकी अगर परफेक्ट डोज की बात करें तो 15 लीटर की जो टंकी आती है उसमें ये ट्रेसर कीटनाशक आपको 6 एम एल घोल के स्प्रे करना चाहिए।
इसके अलावा आप घरदा केमिकल का Police Insecticide या Bayer का Lesanta का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसमें जो टेक्निकल आता है वो भी बहुत ही ज़बरदस्त है और बहुत ही तेज़ी से thrips को कंट्रोल कर लेता है। इसमें आपको दो प्रकार के टेक्निकल देखने को मिलेगा। पहला है इमिडाक्लोप्रिड 40 परसेंट और दूसरा है फिप्रोनिल 40 परसेंट। और इसकी अगर परफेक्ट डोज की बात करें तो प्रति 15 लीटर की पानी की टंकी में आपको 10 ग्राम घोल के स्प्रे करना होगा। ये पाउडर फॉर्म में आपको मिलेगा। इसके अलावा आप गोदरेज का ग्रासिया भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसमें आपको फ्लुएक्सा मेटामेट 10 परसेंट एस फॉर्म में देखने को मिल जाएगा। ये टेक्निकल भी बहुत ही ज़बरदस्त और इफेक्टिव है thrips को कंट्रोल करने के लिए। अब बात करते हैं mites यानी मकड़ियों के वजह से अगर पत्ते मुड़ने लगे तो हमें कौन से दवाइयों का इस्तेमाल करना होगा। लेकिन उससे पहले कहना चाहूँगा कि आप लोग वीडियो देखते हो पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाली बेल की घंटी भी दबा लो ताकि इससे मेरा मनोबल और ज़्यादा बढ़ जाए और मैं आपके लिए इसी तरह से वीडियोज़ बनाते रहूँ। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो किसान भाइयों, mites यानी मकड़ियों को कंट्रोल करने के लिए जिन दवाइयों का इस्तेमाल करना होगा उनमें से एक है बायर का मोवेंटो एनर्जी। इसमें आपको दो प्रकार के टेक्निकल देखने को मिलेगा। पहला है स्पायरोटेट्रामेट ग्यारह दशमलव शून्य एक परसेंट और दूसरा है इमिडाक्लोप्रिड ग्यारह दशमलव शून्य एक परसेंट। ये टेक्निकल mites यानी मकड़ियों को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है और इसका रिजल्ट भी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, तो आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं mites यानी मकड़ियों को कंट्रोल करने के लिए। अगर इसकी परफेक्ट डोज की बात करें तो 15 लीटर की जो पानी की टंकी आती है उसमें आपको बायर का मोवेंटो एनर्जी 25 से 30 एमएल घोल के स्प्रे करना है। इसके अलावा आप बायर का एक और दवाई आता है ओबेरोन नाम से, इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दवाई mites को कंट्रोल करने के लिए सबसे बेस्ट है। इसमें जो टेक्निकल आता है वो है स्पायरोमेसिफेन बाईस दशमलव नौ परसेंट। अगर इसकी परफेक्ट डोज की बात करें तो 15 लीटर की पानी की टंकी में आपको ओबेरोन 15 एमएल घोल के स्प्रे करना होगा। इससे आपको 100 परसेंट रिजल्ट मिलेगा। और अगर आपके फसलों में व्हाइट फ्लाई का अटैक हुआ है या फिर व्हाइट फ्लाई के वजह से वायरस का अटैक हुआ है तो आप इस वीडियो को क्लिक करिए। मिलेंगे इसी वीडियो में और सब कुछ अच्छे से समझेंगे।